सन 2001 में इनके खिलाफ थाना सिवली kanpur dehat में गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा पंजीकृत हुआ था। विकास दुबे, उनके भाई अविनाश दुबे, उनके भाई दीपू दुबे और उनके बहनोई दिनेश तिवारी। विकास दुबे की मृत्यु इनकाउंटर में हो गई है और दीप अविनाश दुबे की भी मृत्यु हो चुकी है और दो एक्यूज इसमें बचे थे, दिनेश तिवारी और दीपू दुबे। सिद्धेश्वर हत्याकांड में दिनेश तिवारी, विकास दुबे और दीपू दुबे को आजीवन कारावास की सजा सन 2004 में सुनाई गई।
kanpur dehat के सिवली कोतवाली क्षेत्र में सिद्धेश्वर पांडे की हत्या के आरोप में गैंगस्टर का जो मुकदमा दर्ज किया गया था, आज उस पर आदेश हुआ है। हमारे साथ वकील साहब मौजूद हैं, अमर सिंह भदौरिया जी। इनसे पूछेंगे किसका किसका आदेश हुआ है और कौन कौन कितने साल की सजा हुई है। जी वकील साहब बताइए किसको किसको सजा हुई है और कौन कौन आरोपी था?
सन 2001 में इनके खिलाफ थाना सिवली kanpur dehat में गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा पंजीकृत हुआ था। विकास दुबे, उनके भाई अविनाश दुबे, उनके भाई दीपू दुबे और उनके बहनोई दिनेश तिवारी। विकास दुबे की मृत्यु इनकाउंटर में हो गई है और दीप अविनाश दुबे की भी मृत्यु हो चुकी है और दो एक्यूज इसमें बचे थे, दिनेश तिवारी और दीपू दुबे। अविनाश दुबे की मृत्यु हो गई, दिनेश तिवारी और दीपू दुबे। गैंगस्टर एक्ट का कोर्ट में ट्रायल चल रहा था, आज सजा सुनाई गई है दीपू दुबे और दिनेश तिवारी को।
कितने कितने साल की सजा?
पाँच पाँच साल की सजा और पाँच पाँच हजार रुपया जुर्माना।
अच्छा, सिद्धेश्वर पांडे में पहले भी इनको सजा हुई थी क्या?
सिद्धेश्वर पांडे में दिनेश तिवारी, विकास दुबे और दीपू तिवारी, दीपू दिनेश तिवारी और विकास दुबे और सिद्धेश्वर हत्याकांड में दिनेश तिवारी, विकास दुबे और दीपू दुबे को आजीवन कारावास की सजा सन 2004 में सुनाई गई थी।
हम्म, तब से ये क्या जमानत पे थे क्या?
तब से ये जमानत पे थे।
हम्म,
आज गैंगस्टर में आज इनको सजा सुनाई गई।
गैंगस्टर कब लगा था इनको?
इनके ऊपर गैंगस्टर की कार्रवाई सन 2001 में की गई थी।
उसी पे आज सजा हुई।
हाँ, उसी पे आज सजा हुई।
तो बिल्कुल ये अमर सिंह भदौरिया जी थे सरकारी वकील, जिनका कहना था कि सिद्धेश्वर पांडे हत्याकांड में 2000 में सिवली कोतवाली में मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें 2004 में चारों आरोपी विकास दुबे, अविनाश दुबे और दीपू दुबे और दिनेश तिवारी के खिलाफ आजीवन कारावास की सज़ा हुई थी, लेकिन सभी लोग उस पर हाई कोर्ट से जमानत पर चल रहे थे। लेकिन उसी पर गैंगस्टर की आज कार्रवाई का आदेश हुआ है, जिसमें अविनाश दुबे, माफ़ कीजिएगा, दीपू दुबे और दिनेश तिवारी को पाँच पाँच साल की सज़ा सुनाई गई है। वहीं विकास दुबे और अविनाश दुबे की पहले ही मौत हो चुकी है। हालांकि ये अगर उसमें पाँच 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 हज़ार रुपये का जुर्माना भी रखा गया, अगर ये जुर्माना नहीं होगा तो सज़ा बढ़ा दी जाएगी। kanpur dehat से सूरज सिंह।